गुरु गोविंद दोऊ खड़े, काके लागू पाए, बलिहारी गुरु आपने गोविंद दियो बताए। नमस्कार, आप सभी का एसीपी न्यूज में स्वागत है। मैं रूपल आज आपके लिए लाई हूँ एक विशेष कार्यक्रम, गुरु और ज्ञान का बदलता रूप। हम सभी जानते हैं कि आज की सुबह कोई साधारण सुबह नहीं है। आज का वातावरण भी सामान्य नहीं है। आज का दिन बहुत खास है क्योंकि आज शिक्षक दिवस है। सर्वप्रथम आप सभी को शिक्षक दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। हमारे जीवन का निर्माण करने वाले, हमारी बौद्धिकता में प्राण भरने वाले, हमारे जीवन पथ का उन्मान करने वाले, आज हमारे गुरुजनों को कृतज्ञता प्रेषित करने का दिन है। आज उनकी उदारता को नमन करने का दिन है। और आज इस specil program में गुरु और ज्ञान पर हम चर्चा करेंगे। और हमारी इसी चर्चा में जुड़ी हैं Arya PG College के हिंदी विभाग की assistant professor doctor Kanchan Prabhati ma'am. Ma'am, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस विशेष कार्यक्रम में और आपका बहुत बहुत शुक्रिया जो आपने अपना कीमती समय में से हमारे लिए समय निकाला। जैसा कि हम सभी जानते ही हैं कि आज 5 सितंबर है। भारत में प्रतिवर्ष यह दिन शिक्षक दिवस के रूप में मनाया जाता है। वास्तव में यह दिन डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन का जन्म दिवस है। उन्होंने शिक्षा के क्षेत्र में अभूतपूर्व योगदान दिया है और उनके योगदान को एक शिक्षक ही भली भांति बता सकता है। तो आइए हम मैम से ही जानते हैं डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन के कुछ विचारों, उनकी शिक्षाओं के बारे में। मैम, डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन हम बहुत अच्छे से जानते हैं कितने बड़े शिक्षक थे और कितने बड़े बुद्धिजीवी थे। क्या आप हमें उनके विचारों के बारे में, उनकी शिक्षाओं के बारे में कुछ बता सकती हैं?
जी हाँ, सबसे पहले तो मैं पाँच सितंबर शिक्षक दिवस के उपलक्ष्य में आप सभी को बहुत बहुत बधाई देना चाहती हूँ। और डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन जो जि, जि, जिनके जन्म दिवस के उपलक्ष्य में ये शिक्षक दिवस का कार्यक्रम किया जाता है, वो एक ऐसे व्यक्तित्व रहे हैं, हमारे देश के द्वितीय राष्ट्रपति रहे हैं और पहले उपराष्ट्रपति। राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति तो का ओहदा तो उनको बाद में मिला, पर उससे पूर्व वे एक उच्च कोटि के शिक्षक रहे हैं जिन्होंने अपना अभूतपूर्व योगदान हमारे भारत समाज के लिए दिया है। उन्होंने सदैव यही प्रयास किया है और यही शिक्षकों को मार्गदर्शन दिया है कि शिक्षक ही एक ऐसा मस्तिष्क है, शिक्षक ही एक ऐसा अभूतपूर्व योगदान है समाज के लिए जो युवा पीढ़ी को उभरने में और एक अच्छा नागरिक बनाने में अपना सहयोग प्रदान कर सकता है। तो इस शिक्षक दिवस के अवसर पर मैं यही कहना चाहूँगी कि ये जो शिक्षा का क्षेत्र है, इसमें जो अभूतपूर्व विकास हुए, अद्भुत गरिमा जिन लोगों में योग्यताएं थी, महत्वपूर्ण उन्होंने कार्य किए, वे सब राधा कृष्णन जी के मार्ग बताए हुए मार्ग पर चले। तो इसलिए सर्वप्रथम मैं उन सभी शिक्षकों को भी इस अवसर पर बधाई देना चाहूँगी, समस्त समाज को, कि हम जिनके दिशा निर्देशन में ये सब कार्य कर रहे हैं।
जैसे कि मैम ने बताया, डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन का योगदान तो भूलने योग्य नहीं है। उन्होंने तो बहुत अच्छे विचार आज की युवा पीढ़ी के लिए दिए कि हमारे एक इंसान के मस्तिष्क में अगर शिक्षा है तो वह कुछ भी कर सकता है। अब अगर हम अपनी भारतीय संस्कृति पे एक नज़र डालें तो हमने बहुत सारे गुरु शिष्य ऐसे देखे हैं जिनका योगदान हम नहीं भुला सकते, जिनका उन शिष्यों का आदर सत्कार जो उनके गुरुजनों के प्रति था वो अलग ही था। मैम, हम आपसे ही जानना चाहेंगे, जैसे गुरु द्रोणाचार्य थे, चाणक्य थे और एकलव्य जैसे शिष्य जिन्होंने एक आज्ञा पर अपना अंगूठा त्याग दिया, एक तरह से देखा जाए तो अपनी सारी शिक्षा त्याग दी।
हम्म,
तो मैम, आज का जो समय है उसमें अगर हम ये चीज़ देखें, क्या वो गुरु शिष्य का जो सम्मान सत्कार, जो पवित्र रिश्ता था, वो आज के समय में कितना रह गया है और कितना सम्मान शिष्यों के मन में है गुरुजनों के प्रति?
बिल्कुल।
मैं आपके अनुभव से ये चीज़ जानना चाहूंगी।
जहाँ तक शिष्यों की बात है, मैं यही कहना चाहूँगी कि आज शिक्षक सम्मान तो करते हैं, पर सम्मान का स्वरूप बदल गया है, उसका तरीका बदल चुका है। वो ये जानते हैं, क्योंकि एक विद्यार्थी के मन में ये बात आ गई है कि हम उसके बदले उसको फ़ीस दे रहे हैं, धनराशि दे रहे हैं, धनराशि अदा कर रहे हैं, तो उसके लिए जितना सम्मान वो औपचारिक तरीके से दिखा सकते हैं वो प्रदर्शित किया जाता है।
दे रहे हैं
इसमें मैं ये नहीं मानती कि विद्यार्थियों का ही दोष है, हमारे जो बच्चों के अभिभावक हैं उनका भी कहीं ना कहीं इसके लिए दोष है।
मैम, कहीं ना कहीं गुरु दक्षिणा का रूप बदल चुका
गुरु दक्षिणा का रूप बदल गया है और बच्चों के मन में जन्म से ही ये बीज बो दिया जाता है कि तुम शिक्षा प्राप्त कर रहे हो सिर्फ अर्थोपार्जन के लिए, धन कमाने के लिए, तुम्हें कहाँ अच्छा पैकेज मिलेगा, कहाँ से तुम्हें पैसा ज़्यादा मिल सकता है।
अर्थोपार्जन के
तो वो बात बच्चों के, शिष्यों के मस्तिष्क में पहले से ही विराजमान हो जाती है कि हम पढ़ाई सिर्फ अपने आत्मिक या चारित्रिक उत्थान के लिए नहीं कर रहे, बल्कि हम पढ़ाई या हम शिक्षा प्राप्त करने सिर्फ अर्थोपार्जन के लिए जा रहे हैं, जहाँ पर हमें धन कमाने का तरीका सिखाया जाता है।
जो ज्ञान का भी रूप बदलता जा रहा है, जो ज्ञान पहले गुरुजन दिया करते थे कि आपको नैतिक शिक्षा में कितना आगे बढ़ना है, व्यवहारिक व्यवहारिक जीवन का जो मूल मंत्र है वो हटी, मतलब कि गायब हो चुका है।
यही सबसे बड़ा कारण है।
जो आज के शिष्य हैं वो सिर्फ किताबों की तरफ ध्यान देते हैं। पहले जब अगर हम अपने प्राचीन काल में भी नजर डालें तो बड़े-बड़े राजा भी गुरुओं के आश्रम पढ़ने गए थे।
जैसे राम, कृष्ण,
राम, भगवान राम भी गए थे गुरु वशिष्ठ जी के आश्रम में। मैम, तो अगर हम ये चीज देखें कि इतने बड़े-बड़े राजाओं के पुत्र भी आश्रम में गए, पर आज जो आज का समय है, अगर किसी बड़े घर का पुत्र है या पुत्री है, उनके लिए घर पर ही शिक्षक आते हैं उन्हें पढ़ाने के लिए, तो वो कहीं ना कहीं गुरुओं का जो सम्मान था, उनकी पदवी को खत्म नहीं कर रहा है।
कृष्ण, सम्मान भी ख़त्म हो रहा है और जो विद्यार्थियों का, शिष्यों का जो पतन हो रहा है वो भी इसमें एक बहुत अहम भूमिका निभाता है। तो इसलिए मैं यही कहना चाहूँगी कि जो प्राचीन काल में गुरु के आश्रम में जाकर शिक्षा प्राप्त करते थे, उनके मन में एक अथाह उत्साह होता था, सम्मान होता था गुरु के प्रति, और जिसको पाकर कि विद्यार्थी अपने जीवन को धन्य मानता था। वाणी में मधुरता, ज्ञान में उन्नति और हृदय में आत्मिक उत्थान जो था वो सर्वोपरि था। पर आज विद्यार्थी को पता है कि मेरे घर पर ट्यूटर या शिक्षक आकर शिक्षा देगा और उसका उसके ऊपर इतना प्रभाव नहीं नहीं रह पाता।
हाँ जी,
तो ये मैं कहना चाहूँगी कि जो गुरु के चरणों में बैठकर उस समय शिक्षा का प्रावधान था वो उचित था, और वास्तव में जिसके पास हम कुछ प्राप्त करने के लिए जाते हैं तो हमें उसके पास जाना पड़ता है। एक प्यासा कुएं के पास आता है, ना कि कुआं प्यासे के पास आता है।
पास जाता है।
तो ये
मैम, इसके बीच में सबसे बड़ा कारण कहीं ना कहीं ऑनलाइन एजुकेशन भी हो सकती है।
बिल्कुल है, पर मैं ऑनलाइन शिक्षा को गलत तो नहीं कहूँगी, क्योंकि उसके सहारे आज हमें समाज के विभिन्न जो क्षेत्र हैं उनके द्वारा हमें ज्ञान प्राप्ति हो रही है, हमारे विद्यार्थियों को बहुत ज़्यादा लाभ मिलता है। वो पल भर में कहाँ जो देश भर में दुनिया भर की जानकारी प्राप्त कर पाते हैं, पर इसके साथ साथ कहीं ना कहीं वो अकर्मण्य भी बन रहे हैं, आलसी बन रहे हैं। यदि उनसे कहा जाए कि ये आपके लिए ये किताबें हैं या ये नोट्स है, तो वो उसको लिखने के अपेक्षा क्या करते हैं कि उसकी फ़ोटो लेना या चित्र लेना ज़्यादा ज़रूरी समझते हैं।
फोटो क्लिक कर लेते हैं।
तो इस तरह से जो लेखन प्रवृत्ति है उससे बच्चे बच रहे हैं, उससे शिष्य जी चुराते हैं और वो समझते हैं कि बस मोबाइल हाथ में हो और हमारा बहुत जल्दी ही तुरंत ही कार्य हो जाए, तो जो कि एक आलसीपन के लिए पूरी तरह से।
मैम, ये कहीं ना कहीं जो हम कहते हैं क्लासरूम का एनवायरनमेंट होता है, जो एक स्टूडेंट की मतलब कि मॉरल डेवलपमेंट करता है। हम कहते हैं कि वो नैतिकता में थोड़ा ध्यान देता है, कैसे क्लासरूम में जब वो रहेगा तो उसे बैठने का ढंग, बोलने का ढंग, टीचर मतलब कि गुरुओं से कैसे बोलना चाहिए वो आता है। पर कहीं ना कहीं ऑनलाइन शिक्षा इस चीज़ को भी ख़त्म कर रहा है कि वो सिर्फ घर में जैसे बैठे हैं वो वैसे पढ़ सकते हैं।
कहीं ना कहीं वहाँ जो विद्यार्थी हैं उसकी जो शंकाएं हैं वो भी नहीं दूर हो पाती।
बिल्कुल सही बात है रूपल, ये कि जो ये प्रश्न बहुत अच्छा है कि हम जो ऑनलाइन शिक्षा घर पर बैठकर ही ग्रहण कर रहे हैं, उसमें ना तो देखिए ये जो संस्थाएं हैं, एक मैं कहूँगी कि ये अध्ययन केंद्र ऐसे ही नहीं बनाए गए हैं। यहाँ पर आकर बच्चा एक दूसरे के साथ शिष्य मिलते हैं और उनकी कल्चर, उनकी संस्कृति को ग्रहण करते हैं, आपस में व्यवहार करना सीखते हैं और दूसरों के जाति पाति का भेदभाव हटता है, एक दूसरे को सलाह देते हैं और दूसरे की संस्कृति, दूसरे की कल्चर, दूसरे का जो धर्म है उसे ग्रहण करने का प्रयास करते हैं।
जी बिल्कुल।
जबकि ऑनलाइन शिक्षा में ऐसा संभव नहीं है, वह सिर्फ एकाकी बनकर रह पाता है और जो कि एक युवा पीढ़ी के लिए क्या पूरे शिष्य वर्ग के लिए सही साबित नहीं हो रहा है।
नहीं है। जैसा हमने अभी तक तो विद्यार्थियों के बारे में बात की कि वो कितना अपना मतलब की भूमिका निभा रहे हैं, पर इस गुरु शिक्षा में गुरु भी आते हैं। आजकल हम बहुत से ऐसे केसेस देखते हैं जहाँ पर एक शिक्षक अपने कर्तव्य नहीं निभा रहे हैं। बहुत सी जगहों पर जिस शिक्षक का काम होता है कि वो अपने शिष्य को आगे बढ़ाए, वो शिक्षक शिक्षक अपने शिष्य को पीछे खींच रहा होता है। मैम, मैं आपसे, आप एक शिक्षक हैं, उसी अनुभव के तौर पे आप क्या सोचते हैं कि एक शिक्षक के क्या कर्तव्य होने चाहिए अपने विद्यार्थी के, अपने शिष्य के प्रति?
मैं इसके लिए ये कहना चाहूँगी कि आज चाहे मैं भी एक शिक्षक हूँ, पर थोड़ा सा दुख होता है कहीं ना कहीं देख कर कि कुछ शिक्षकों ने इसको सिर्फ और सिर्फ व्यावसायिक रूप दे दिया है, जो कि एक उच्च कोटि की शिक्षा के लिए या विद्यार्थियों में नैतिक या चारित्रिक उत्थान करने के लिए बिल्कुल सही नहीं है। मैं यही कहना चाहूँगी कि जो शिक्षक वर्ग है वो भी विद्यार्थियों के साथ अपना मित्रवत सहयोग प्रदान करें, उनकी आर्थिक उन्नति के साथ जो तकनीकी शिक्षा तो दे रहे हैं, लेकिन उसके साथ साथ वे उसे नैतिक चरित्र की तरफ और आत्मिक जो उत्थान है उसके प्रति सचेत करें, सजग रहें, उनके साथ अपनापन दिखाएं, तो निश्चित रूप से जो विद्यार्थी है वो इस बात को समझेगा और एक गुरु के लिए सम्मान भी अर्पित करेगा। और मैं इसके साथ ये भी कहना चाहूँगी, जो गुरु है वो अपने शिष्यों की कमियों को निकालकर उनमें सर्वोन्मुखी विकास करने का प्रयास करता है, क्योंकि दुनिया में ऐसे दो ही जो वर्ग हैं, एक माता-पिता और एक शिक्षक, जो अपने विद्यार्थियों को या जो माता-पिता अपने बच्चों को आगे जाते हुए देखकर अत्यधिक प्रसन्न होते हैं।
चरित्र हाँ, पिता सफलता की नींव दो ही जने रख सकते हैं, माता पिता और गुरुजन।
बिल्कुल। और मैं ये कहूँगी कि माता-पिता या गुरु जो है अपने विद्यार्थियों में यदि वो कमियां निकालकर उसका उत्थान करते हैं, उसे प्रगति की ओर अग्रसर करते हैं, तो ये ठीक मुझे कबीर की वो दो पंक्तियां याद दिलाती हैं। गुरु कुमार शिष्य कुंभ है, गड़गड़ काड़े खोट, अंतर हाथ सहार दे, बाहर बाहे चोट। अर्थात गुरु उस कुम्हार के समान है जो अपने घड़े को बाहर से तो पीटता है लेकिन अंदर से उसको हाथ देकर सहारा देता है कि मेरा घड़ा मजबूत भी हो जाए और वो टूटे भी नहीं। तो इसी तरह से शिक्षक है कि वो उसका आत्मिक उत्थान चाहता है, उसका चारित्रिक विकास चाहता है, उसका सर्वांगीण विकास चाहता है, पर उसे डांटता भी है, समय आने पर उसे सज़ा भी देता है, उसे इसके विकास के लिए ये सब कार्य वह करता है। तो इसलिए कोई कबीर का जो दोहा है वो सार्थक सिद्ध होता है शिक्षक और गुरु के संबंध में।
जैसा मैम ने भी बताया कि हम जो एक गुरु और शिष्य का रिश्ता है वो पहले पवित्र था, पर एक जो उनका रिश्ता है उसमें डांट भी है, फटकार भी है, पर प्यार भी है। वो आगे बढ़ाने के लिए वो डांटते इसीलिए हैं ताकि उनका शिष्य आगे बढ़ सके। अब अगर हम अपने पुराणों की बात करें तो हमारे पुराणों में तो लिखा है गुरुर् ब्रह्मा गुरुर् विष्णु गुरुर् देवो महेश्वरा गुरु साक्षात परम ब्रह्मा गुरुवे तस्मै नमः।
तस्मै श्री गुरवे नमः।
अब हमारे पुराणों में तो गुरु को भगवान का दर्जा दिया गया है। अब अगर हम हम शिष्यों का, जो हमारी युवा पीढ़ी है, उसी का दायित्व है कि वो अपने गुरुओं को किस नज़र से, किस सम्मान से देखता है। मैम, हमने बहुत सी बातें की अभी, ऑनलाइन एजुकेशन पे बात की, शिष्य एक शिक्षक के कर्तव्य पे बात की, जो आज के विद्यार्थी हैं उनके कर्तव्यों पे बात की। अब मैं इसका एक अगर निष्कर्ष निकालूं तो एक ही चीज़ सामने आती है कि दोनों की अपनी भूमिका है, उन्हें आगे कैसे बढ़ना है। वो पहले गुरु द्रोणाचार्य और एकलव्य का रिश्ता भी हो सकता है, और आज के जो हम केसेस देखते हैं उनमें भी एक गुरु शिष्य का रिश्ता हो सकता है।
बिल्कुल।
मैम, मैं आपसे एक गुजारिश करूंगी कि आप एक आखिरी संदेश जो हमारी युवा पीढ़ी को, जो हमारे दर्शक हैं वो हमें देख रहे हैं, उनको एक संदेश जो आप इस हमारे विशेष प्रोग्राम के माध्यम से देना चाहें कि उन्हें कैसी चीज़ों को अपनाना चाहिए अपनी ज़िंदगी में। कितने बड़े-बड़े हमारे भारत वर्ष में शिष्य हुए, गुरु हुए, उनकी जो शिक्षाएं थी उन्हें अपनाना चाहिए अपने जीवन में, उनके लिए एक संदेश।
मैं यही कहना चाहूँगी सभी शिष्यों से और जो गुरु हैं उनके लिए भी यही संदेश है कि दोनों ही जब मानसिक और आत्मिक जो विकास है उसका जब मिलन होता है तो एक बहुत ही सुंदर समय का निर्माण होता है, एक अच्छी सफलता प्राप्ति का संदेश होता है। तो इसलिए जो गुरु हैं वो भी अपने विद्यार्थियों के साथ सामंजस्य बनाकर चलें और जो विद्यार्थी हैं मैं कहूँगी कि कहीं ना कहीं उन्हें मोबाइल का प्रयोग कम करके मित्रतापूर्वक अपने बुक्स को, अपनी किताबों को अपनाना चाहिए, उन किताबों के साथ ज़्यादा मित्रता रखनी चाहिए, क्योंकि ये मोबाइल जो है, इंटरनेट, मैंने अब पहले भी बताया कि बहुत सफलता का एक सीढ़ी है, सफलता की एक सोपान है, पर उसका अत्यधिक प्रयोग भी हमारी युवा पीढ़ी को बहुत ही नुकसान दे रहा है, जिसका प्रभाव हमारे समाज में दिखाई देता है कि आए दिन जो भ्रष्टाचार है या जो बड़ों का आदर ना करना, या एक वैज्ञानिक तर्क देखें तो अपनी आँखों पर जो उनके रेंज पड़ती है उसका प्रभाव, उस उनका जो मानसिक स्वभाव है वो चिड़चिड़ा होता जा रहा है, वो किसी का सम्मान करने में झिझक महसूस करते हैं।
जो स्वास्थ्य बिगड़ता है,
और यही कारण है कि आज का जो युवा है या आज का जो शिष्य है वो शिक्षक बनने से कहीं ना कहीं कतरा रहा है।
कतरा
वो ये समझता है कि शिक्षक का तो कोई सम्मान नहीं है, पर मैं ऐसा नहीं मानती। बहुत विद्यार्थी आज भी बहुत से मात्रा में, अधिक मात्रा में विद्यार्थी हैं, पर ये कहना चाहूँगी कि कहीं ना कहीं उन्हें ऑनलाइन शिक्षा ने प्रभावित किया है, जिसके दुष्परिणाम हमारे समक्ष आ रहे हैं। जो हर समय मोबाइल का प्रयोग करना और बड़ों का सम्मान ना करना, ज़्यादा से ज़्यादा समय उसी में देना, ये सब कुछ हमारे नैतिक पतन का कारण बनती जा रही हैं। तो मैं शिष्यों से यही चाहूँगी कि वो इन सब से थोड़ा दूर हटकर पत्रिकाओं से, समाचार पत्रों से और किताबों से अपनी मित्रता बढ़ाएं, जो कि हमारे सफल जीवन का एक संदेश है। धन्यवाद।
जैसे कि मैम ने अभी कहा, एक संदेश दिया हमारी युवा पीढ़ी को कि इंटरनेट और फ़ोन से थोड़ा दूर होकर किताबों की तरफ ध्यान दिया जाए। जो किताबें हमें आगे बढ़ा सकती हैं उनसे दोस्ती की जाए ताकि हम सफलता की सीढ़ी चढ़ सकें। और गुरु और शिष्य, जो आज का हमारा विशेष कार्यक्रम का विषय था कि गुरु और शिष्य ज्ञान का बदलता रूप, कि दोनों का रूप बदल चुका है पर खत्म नहीं हुआ है, अभी भी बाकी है। तो आपसे सबसे गुजारिश यही है कि जितने बड़े-बड़े महाज्ञानी बुद्धिजीवी हम जिनके बारे में जान सकते हैं, पढ़ सकते हैं, उनके बारे में जानें और उनसे शिक्षा, उनके विचारों को अपने जीवन में उतारें। आपसे विदा लेने से पहले हम अपने अतिथि का शुक्रिया अदा कर दें कि उन्होंने हम अपने कीमती समय में से हमारे लिए समय निकाला, अपने अनुभवों को हमारे साथ साझा किया और हमारे ज्ञान पर अपना प्रकाश डाला। Ma'am thank you so much. जो आप
इसमें धन्यवाद की कोई आवश्यकता नहीं है, ये हम शिक्षकों का कर्तव्य है। और इसके साथ ही मैं अपने शिक्षकों के प्रति भी आभार प्रकट करना चाहूँगी कि जिन्होंने हमें प्रेरणा दी और आज मुझे आप सभी के समक्ष बोलने का अवसर प्राप्त हुआ।
गुरु भी कभी शिष्य थे।
पर बहुत बहुत धन्यवाद जो आप हमारे साथ जुड़े और अपने विचार साझा किए।
बिल्कुल सही बात है। ठीक है।
अब समय हो चुका है आपसे भी विदा लेने का, तो आखिर में आप सभी को शिक्षक दिवस की हार्दिक बधाई। हमसे जुड़े रहने के लिए देखते रहिए एसीपी न्यूज़। धन्यवाद।